Welcome to my YouTube channel nursing station. आज हम देखेंगे laryngeal mask airway, उसके types, उसके यूजेस क्या होते हैं। तो पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में क्या लिखा है, a laryngeal mask airway, also known as laryngeal mask, is a medical device that keeps a patient airway open during anaesthesia और while they are unconscious. मतलब इसका यूज़ सेम है जैसे एंडोट्रकियल इंट्यूबेशन हमने लास्ट वीडियोस में देखा है, सेम इसका भी वही यूज़ है कि एयरवे ओपन रखने के लिए हमें laryngeal mask airway use करते हैं। It is type of supraglottic airway device. Supraglottic airway device है जो कि हमने एंडोट्रकियल ट्यूब है वो ट्रकिया में इंसर्ट होती है, तो ये सिर्फ सुप्राग्लोटिक रीजन में ही इन, तक ही इंसर्ट हो सकता है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो मतलब ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, laryngeal mask airway क्या टाइप का ये है डिवाइस, तो ये सुप्राग्लोटिक एयरवे डिवाइस है, ये ध्यान में रखना है। सुप्राग्लोटिक उसकी पोजीशन होती है last end position. They are most commonly used by anaesthetists to channel oxygen और inhalational anaesthetic to lungs during surgery and in the pre-hospital setting, for instance by paramedics and emergency medical technicians for unconscious patients. मतलब अगर पेशेंट कोलैप्स हुआ है और एम्बुलेशन, एम्बुलेंस के मदद से उसे लाया जा रहा है, तो ड्यूरिंग that एम्बुलेटिंग पीरियड हम पेशेंट को आर्टिफिशियल ब्रीदिंग अगर देना हो तो laryngeal mask airway emergency में यूज़ कर सकते हैं, paramedics उसको यूज़ करते हैं और एनेस्थेसिक भी उसको ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं एक laryngeal mask airway typical उसका एक डायग्राम है और उसके नेम्स दिए हैं। पहले हम देखेंगे कफ, ये साइड का जो भी इन्फ्लेटेड पार्ट है इसे कफ कहते हैं। फिर अपर्चर बार जो कि इनसाइड the कफ है। फिर नेक्स्ट हम देखेंगे वॉल, जो कफ इन्फ्लेट करने के लिए वन वे वॉल रहता है, तो ये यहाँ पे वॉल है। और सेकंड पार्ट जो है इन्फ्लेशन इंडिकेशन बलून, मतलब कितना इन्फ्लेट हुआ है कफ हमारा, ये यहाँ पे हमें इंडिकेट हो जाएगा, हमें समझ जाएगा। जो ये यहाँ पे देखिए इन्फ्लेशन लाइन दिखाई दे रही है इतनी यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं एयरवे कनेक्टर है, जो कि यहाँ से हम आर्टिफिशियल ऑक्सीजन पेशेंट को प्रोवाइड कर सकते हैं। अम्बू बैग भी यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। इतनी यहाँ से यहाँ तक एयरवे ट्यूब का ये दिया है। फिर आगे है ये यहाँ से यहाँ तक का पार्ट जो कि दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, ये मास्क पार्ट है और ये यहाँ से यहाँ तक एयरवे पार्ट है। तो ये सभी चीज़ें हम याद रखनी है क्योंकि एग्जाम इमेज बेस्ड क्वेश्चंस पे ये आ सकता है, इसमें से कोई भी एक पार्ट हमें पूछा जा सकता है कि कफ कहाँ है, इन्फ्लेशन इंडिकेशन बलून कहाँ है, वॉल कहाँ है, तो ये सब चीज़ें हमें ध्यान में रखना है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे हम size of LMA according to age and weight.
तो हम सबको पता है कि LMA different different sizes के आते हैं, तो कौन सा साइज़ का LMA हम किस पेशेंट के लिए यूज़ करते हैं, कितना वेट पेशेंट का रहता है, तो ये भी क्वेश्चंस हमें पूछे जाते हैं। तो एक टेबल फॉर्मेट में मैंने फॉर्मेटिंग किया है ताकि ये इजीली हम याद कर सके और ग्रास्पिंग जल्दी हमारी हो जाएगी ये इमेज देख के। तो पहले देखेंगे साइज़ नंबर वन, नियोनेट्स और इन्फेंट के लिए यूज़ करते हैं जिनका वेट लेस देन फाइव के जी है। उसके बाद में वन पॉइंट फाइव का जो आता है, वन एंड हाफ एम एम का साइज़ का जो LMA मास्क आता है, तो वो इन्फेंट के लिए यूज़ कर किया जाता है और उनका वेट फाइव टू टेन के जी के बीच में होता है। तो ये वेट के हिसाब से हमें इन्फेंट में ध्यान रखना है कि न्यू, पहले नियोनेट, इन्फेंट, फिर चिल्ड्रन ऐड होगा, इस हिसाब से। दो नंबर का LMA हम इन्फेंट और चिल्ड्रन में यूज़ करते हैं, उनका जिनका वेट दस से बीस किलो के बीच में है। उसके बाद में हम टू पॉइंट फाइव मतलब दो टू एंड हाफ नंबर का हम चिल्ड्रंस के लिए LMA यूज़ करते हैं जिनका वेट टू टू थर्टी के जी होगा। तीन नंबर का यूज़ करते हैं हम चिल्ड्रन और स्मॉल एडल्ट्स के लिए, मतलब जो स्मॉल साइज एडल्ट्स है, अर्ली एडल्ट फेज जिसे हम कहते हैं, उसमें उनका वेट थर्टी टू फिफ्टी के जी के इन बिटवीन रहता है। तो उन सभी चिल्ड्रन और स्मॉल एडल्ट्स के लिए हम तीन नंबर का LMA यूज़ करते हैं। उसके बाद में हम चार नंबर का हम एडल्ट्स के लिए यूज़ करते हैं जिनका वेट फिफ्टी टू सेवेंटी के जी के बीच में है। और लास्ट में हम पाँच नंबर का एयरवे LMA यूज़ करते हैं लार्ज एडल्ट्स के लिए जिनका वेट अबोव सेवेंटी के जी है, सेवेंटी टू हंड्रेड के जी तक है। तो इस तरह से हमें ध्यान में रखना है। टोटल साइजेस हमारे पास है सात, एक से पाँच तक नंबरिंग हमें ध्यान में रखना है और लेस देन फाइव के जी से लेके मोर देन सेवेंटी के जी तक हमें उसे ध्यान में रखना है। पहला देखिए लेस देन फाइव के जी, उसके बाद फाइव टू टेन के जी, फिर टेन टू ट्वेंटी के जी, ट्वेंटी टू थर्टी के जी, थर्टी टू फिफ्टी के जी। तो इस हिसाब से हमें ये ध्यान में रखना है, तो इजीली हमें रिमेंबरिंग हो जाएगा। और नियोनेट्स, इन्फेंट्स के हिसाब से ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये मैंने तीन पार्ट्स में ऐसे बताया है एक्सप्लेन करके, ताकि इजीली याद रहे। आप यहाँ पे लेफ्ट साइड राइट साइड पे इमेजेस भी देख सकते हो, तो इस इमेजेस बेसिस पे आप जल्दी से ध्यान कर सकोगे इसका। उसके बाद में हम देखेंगे डिफरेंट types ऑफ LMA क्या क्या है। तो पहले देखेंगे LMA flexible. तो a truly flexible device suitable for shared airways and design to protect the glottis and trachea from blood and secretions from the above. तो एक रीयूजेबल है और सिंगल यूज़ भी इसमें अवेलेबल है। उसके बाद में है LMA supreme, a single use second generation Airway with gastric access and an innovative second seal delivering a new standard of patient care. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो पोर्ट्स दिखाई दे रहे हैं। तो जैसे ही यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में मेंशन किया है कि यहाँ पे गैस्ट्रिक एक्सेस के लिए भी एक एयरवे है जो कि यहाँ पे ओपन होगा। ये हमारा सुप्राग्लोटिक रीजन कवर करेगा कफ और यहाँ से गैस्ट्रिक एक्सेस हमें मिल जाएगा। तो एक एडवांस्ड है LMA supreme. उसके बाद में LMA fastrach, the most dependable intubating laryngeal mask airway for difficult situation. मतलब जहाँ पे हम इंट्यूबेट नहीं कर सकते हैं या कुछ जन normally used LMA mask की वजह से कुछ डिफ़िकल्टीज आ रही है तो ये हम यूज़ कर सकते हैं। ये भी रीयूजेबल और सिंगल यूज़ में भी अवेलेबल है। उसके बाद में LMA classic जो कि ओरिजिनल है, reusable first generation airway invented by doctor Archie Bryan. तो ये सबसे पहले ये इन्वेंट हुआ था। तो ये सबसे बेसिक डिज़ाइन है जो कि यूज़ किया जाता है LMA का, LMA classic. उसके बाद में LMA unique, ये भी एक फर्स्ट जनरेशन एयरवे है LMA classic की तरह, वर्सटाइल सिंगल यूज़ है ये, use in millions of surgical cases each year. उसके बाद में LMA proseal है, हमें इमेज और उसका नाम ध्यान में रखना है, क्वेश्चन में आ, ये भी आ सकता है। इमेज दिखा के कोई भी आपको पूछ लेगा, ये चार ऑप्शन है, LMA supreme, LMA classic, LMA unique, LMA proseal, तो आपको ये ध्यान में रखना है किसे आ जाए। ये भी आप देखेंगे इसमें भी डबल लूमेन आपको दिखाई दे रहा है, एक ये और एक ये, जो कि इसका ओपनिंग यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है ये साइड पे। तो ये गैस्ट्रिक एक्सेस के लिए यूजेबल है। Reusable second generation airway offering physicians the peace of mind of gastric access. तो यहाँ से इजीली गैस्ट्रिक एक्सेस मिल जाएगा। तो थैंक यू। अगर इस वीडियो में आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। Don't forget to like, share and subscribe.